South industry جس सर रफ्तार से आगे बढ़ रही है असा लग रहा है मानो कुछ सालों में अलग लैंगज होने के बावजूद दर्शिकों का सिर्फ साउथ इंडस्ट्री का ही जादू चलने वाला है जिसके चलते अभी से ही साउथ इंडस्ट्री के अभनेता और अभनेत्रियां काफी पॉपुलर है जिन में एक नाम अभनेत्री राशी खन्ना का है जो साउथ जगत की सबसे क्यूट और टालेंट डाक्टरस हैं। इन्होंने हमेशा ही अपने स्क्रीन प्रेजन्स से दर्शकों का दिल जीता है और धेरो तारी फेंड अपने नाम की हैं। लेकिन दोस्तों कि आप जाते हैं कि अपनी फिल्मों से दर्शकों की चहेती बनने वाली ये अदाकारा सिर्फ दर्शकों पर ही नहीं बलकि चार अबनेताओं पर भी अपना जादू चला चुकी हैं। जिसके चलते आज वो अबनेता सिर्फ इनके दीवाने नहीं है बलकि इनके साथ साथ फेरे लेने के एक्छा रखते हैं हमारी साउथ और बॉलिवर्ड इंडस्ट्री में ऐसे चार अबनेता हैं जो राशी खना के साथ साथ फेरे लेना चाते हैं चलिए आज किस वीडियो में हम आपको उन्ही अबनेताओं से रूबरू करवाएंगे फिरा ये एक एकर करके रूबरू होते हैं उन्ही चार अबनेताओं से जी हाँ इस लिस्ट में एक नाम प्रभास का है जन्होंने सिर्फ बॉलिवर्ड में ही नहीं बलकि पूरी दुनिया में एक खास पहचान बनाई है यही वज़ा है कि आज लोगों में इनकी दीवान की सबसे जादा है लेकिन जहां लोग इनके दीवाने हैं और इनसे शादी करना चाते हैं तो वहीं यह अबनेत्री राशी खन्ना को बहुत पसंद करते हैं और उनके साथ साथ फेले लेने की एक चार रखते हैं बात करें इसके पीछे की वज़गी तो बता दें प्रभास राशी खन्ना एक दूसरे को काफी अच्छे से जानते हैं जिसके चलते प्रभास को लगता है कि राशी में सारी क्वालिटीज हैं जो यह अपने लाइफ पार्टनर में ढूनते हैं इसलिए इन्हें लगता है कि यह उनके साथ अपनी पूरी जिदिगे बिता सकते हैं जिसके चलते हैं यह उनसे शादी करना चाते हैं बॉलवर इंडस्री में बात की जाए हैंसम हंकी तो उनमें एक नाम सिदार्थ मलोत्रा का भी है जिन्होंने अपने डाशिंग लुक से इंडस्री में हर किसी को दीवाना बना दिया अगर बात करें सिदार्थ मलोत्रा को राशी करना में ऐसा क्या पसंद है जो उनसे शादी करना चाते हैं तो बता दें जिस तरह लोक्स धाथ मलोतरा के लुक्स के दिवान हैं, उसी तरह से धाथ भी राशी खरना की क्यूटनेस के फैन है, ज़ा ये कहते हैं कि जब इन्होंने पहली बार राशी को देखा तभी उनके चयरे की मासूमित और क्यूटनेस से इने अपना दिवाना बना इसलिए उन्हें आज भी अपना क्रुश मानते हैं और उनसे शादी करना चाहते हैं। दिल दे बैठे और उनसे एक तरफा प्यार करने लगे। जिसके चलते इनकी भी यह एक्षा है कि यह उनके साथ शादी करके साथ फेरे ले ले लें। राश्री खना के काफी दीवाने हैं और इनसे भी जादा दीवानी हैं इनकी ममी। जहाँ एक बार इनकी ममी ने तो यह तक कह दिया कि मेरा तो बस सब यही सपना रह गया है। कि ये प्यारी सी लड़की मेरे घर की बहु बन जाए और जब कार्टी की पसंद इनकी मम्मी की पसंद बन गई तो इन्होंने बेक इंट्रव्यू के दोरान राशी खना से शादी करने की तमना जाहिर कर दी तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि राशी खना की जोड़ी किसके साथ सबसे जादा बेस्ट लगेगी आप हमें अपनी राए कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएं साथ ही आक्टिंग की दुनिया से जुड़ी ऐसी चटपटी खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूले